Good morning बच्चों, कैसे हो सब? मैं अपूर्व भैया हूँ, मैं विद्या मंदिर क्लासेस में Chemistry पढ़ाता हूँ और आज Doubtnut पे मैं आपके लिए Chemical Bonding का चैप्टर लेके आया हूँ। कैसे हैं सब बच्चा, कमेंट्स में लिख के बताओ, सब कैसे हैं, सब बढ़िया है? बताओ, लिखो भाई कौन कौन है क्लास में, कमेंट्स में लिख के बताओ, गुड मॉर्निंग करो मुझे। देखो Chemical Bonding में आज जो हमारा मेन टॉपिक है वो क्या है? Resonance. मेन टॉपिक क्या है? Resonance. Resonance क्या होती है भाई, किसी को पता है? What is resonance? किसी को पता है बेटा? कमेंट्स में लिख के बताओ, what is resonance, बताओ। देखो ओके, सो रहे हैं अभी बच्चे, ठीक। तो Resonance क्या होता है बेसिकली? डीलोकलाइजेशन। डीलोकलाइजेशन, डीलोकलाइजेशन का मतलब क्या होता है? Movement, movement of, of pi bonds and lone pairs. Delocalization of pi bonds and lone pairs in a Lewis structure, in a Lewis structure is called resonance. भाई एक स्ट्रक्चर में, एक स्ट्रक्चर में पाई बॉन्ड्स और लोन पेयर अगर मूव करें, एक स्ट्रक्चर में अगर पाई बॉन्ड्स और लोन पेयर अगर मूव करें तो उसको Resonance बोलते हैं। तो सर एक स्ट्रक्चर में कैसे मूव करेंगे अभी देखते हैं। देखो तो आप देखो जैसे C O three two minus, C O three two minus, तो इसका अगर लुईस स्ट्रक्चर बनाओ, कितने बच्चों को लुईस स्ट्रक्चर बनाना आता है? कमेंट्स में लिख के बताओ बेटा, लुईस स्ट्रक्चर बनाना आता है या नहीं आता? कार्बोनेट का C O three two minus का लुईस स्ट्रक्चर बनाना आता है या नहीं आता? बताओ बताओ। Good morning Ayush, good morning. हाँ तो देखो लुईस स्ट्रक्चर बनाना मैं अभी सिखा दूंगा, give me, uh, 1 to 2 minutes, just let me introduce resonance first. पहले Resonance समझाने दो, फिर मैं लुईस स्ट्रक्चर बनाना भी सिखा दूंगा अगर आपको नहीं आता। तो जैसे C O three two minus के जो लुईस स्ट्रक्चर पॉसिबल है बेटा, वो CO3 two minus का अगर लुईस स्ट्रक्चर कोई बनाना चाहे, कोई लुईस स्ट्रक्चर जिसको बनाना आता है, तो वो CO3 two minus का लुईस स्ट्रक्चर कुछ ऐसे बनाएगा। तो अब इस स्ट्रक्चर में क्या है, इस स्ट्रक्चर में क्या है, अगर जो ये पाई बॉन्ड देखो, जो ये, अ, क्या कहते हैं, ये जो पाई बॉन्ड है और ये जो लोन पेयर है, अगर ये मूव करने लगे, अरे सर मूव कैसे करेंगे, मान लो जो ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स उठ के यहाँ पे आ जाए, जो ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स उठ के यहाँ पे आ जाए, और जो ये पाई बॉन्ड है ये उठ के लोन पेयर में कन्वर्ट हो जाए। क्यों हो रहा है वो भी बताऊँगा, अभी Resonance क्या होता है वो समझा रहा हूँ। What is Resonance? Good morning बेटा, गुड मॉर्निंग विकास। अभी मैं ये समझा रहा हूँ what is Resonance, क्यों होता है वो भी बताऊँगा। लेक्चर सुनते रहो एंड तक, Resonance एकदम क्लियर होगी, क्या होती है, क्यों होती है, क्यों करते हैं, किसके लिए करते हैं, क्या Resonance से स्टेबिलिटी आती है या अनस्टेबिलिटी आती है, क्या क्या होता है Resonance से। <clears throat> तो सब बातें आज के लेक्चर में कवर हो जाएँगी, जस्ट सुनते रहो, आँखें खोल के कान खोल के सुनते रहो। तो Resonance में होता क्या है, अभी क्यों होता है ये नहीं बता रहा, होता क्या है वो बता रहा हूँ। क्या होता है ये, ये जो पाई बॉन्ड है ये कन्वर्ट हो जाता है लोन पेयर में। जो ये वाला ऑक्सीजन है इसके पास पहले दो लोन पेयर थे, एक ये एक ये, इस <clears throat> इसके पास पहले दो लोन पेयर थे, अब जो ये पाई बॉन्ड है ये भी लोन पेयर में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। इस, इस ऑक्सीजन पे माइनस चार्ज आ जाएगा, और ये वाला जो ऑक्सीजन है, इस ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है ये पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, और इस ऑक्सीजन के पास एक लोन पेयर कम हो जाएगा। सर ऐसा क्यों होगा, अगेन क्यों होगा मैं समझाऊँगा, क्या हो रहा है वो समझो। मैंने Resonance की डेफिनेशन क्या लिखवाई थी, डीलोकलाइजेशन, मतलब movement of pi bonds and lone pairs. देखो यही तो हो रहा है, क्या हो रहा है, जो ये पाई बॉन्ड है ये मूव करके लोन पेयर में कन्वर्ट हो रहा है। जो ये वाला पाई बॉन्ड है, जो ये वाला पाई बॉन्ड है ये मूव करके ये लोन पेयर में कन्वर्ट हो गया, और जो ये वाला लोन पेयर है ये मूव करके पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया।
तो दिस इज Resonance. बेटा समझ में आया? समझ में आया तो कमेंट्स में प्लीज थम्स अप कर दो। समझ में आ गया हमें? बताओ एक बार मैं फिर से समझाऊंगा ऑब्वियसली बच्चों, एक बार तो मैं फिर से समझाऊंगा ही। तो एक बार मैं फिर से समझा देता हूं। Resonance, what is resonance? Delocalization. What is delocalization? Movement of pi bonds. विकास को समझ में आ गया, बहुत बढ़िया, गुड विकास। क्या है डीलोकलाइजेशन? मतलब movement of pi bonds, pi bond और लोन पेयर की movement is called resonance. ठीक, फॉर एग्जांपल CO3 2 minus resonance होती है, CO3 2 माइनस में Resonance होती है। तो मैंने CO3 2 माइनस का लुईस स्ट्रक्चर बनाया, ये लुईस स्ट्रक्चर है CO3 2 माइनस का, ये लुईस स्ट्रक्चर है CO3 2 माइनस का। ये क्यों है लुईस स्ट्रक्चर, कैसे बनाया? हाँ बेटा मैं बता देता हूँ, क्लास का रूटीन अभी आपको बता देता हूँ, सुनते रहो, बता दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली पहले मैंने CO3 2 माइनस का लुईस स्ट्रक्चर बनाया। तो CO3 2 माइनस का लुईस स्ट्रक्चर ऐसा होता है। कैसे बना दिया सर, हम तो नहीं मानते ऐसा होता है। कोई बात नहीं बच्चों, मैं अभी सिखाऊंगा कैसे बनाते हैं, अभी मैं सिखा दूंगा लुईस स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो पर, पर अभी होता है, मान लो, मेरे, मेरे पे विश्वास रखो, CO3 2 माइनस का लुईस स्ट्रक्चर ऐसा होता है, ठीक है सर, आप कह रहे हैं तो हम मान लेते हैं। अब मैं आपको समझा रहा हूँ Resonance कैसे हो रही है। इसमें क्या होगा, जो ये पाई इलेक्ट्रॉन, ये जो लोन पेयर है, ये जो लोन पेयर है, ये पाई इलेक्ट्रॉन बन जाएगा। और जो ये पाई इलेक्ट्रॉन है, पता है ना पाई इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? किसी भी दो एटम के बीच जो पहला बॉन्ड होता है सिग्मा बॉन्ड होता है। किसी भी दो एटम के बीच जो पहला बॉन्ड होता है वो सिग्मा बॉन्ड होता है, और जो दूसरा बॉन्ड होता है वो क्या होता है, पाई बॉन्ड। और इस बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स, इनको पाई इलेक्ट्रॉन्स बोलेंगे, ठीक है बेटा। तो पाई इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन। पाई बॉन्ड क्या होता है? जो सेकंड बॉन्ड होता है वो पाई बॉन्ड होता है। किन्हीं भी दो एटम्स के बीच जो पहला बॉन्ड होता है वो सिग्मा बॉन्ड होता है, जो दूसरा बॉन्ड होता है पाई बॉन्ड होता है। तो ये पाई बॉन्ड है, ये क्या है, पाई बॉन्ड। और ये जो इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे क्या हो जाएंगे, पाई इलेक्ट्रॉन्स। तो Resonance में सर बेसिकली होता क्या है, पाई इलेक्ट्रॉन्स लोन पेयर में कन्वर्ट होते हैं और लोन पेयर पाई इलेक्ट्रॉन्स में कन्वर्ट होते हैं। पाई इलेक्ट्रॉन्स लोन पेयर में कन्वर्ट हो गए, और लोन पेयर पाई इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो गया। दिस इज व्हाट इज बच्चों Resonance. क्या आपको समझ में आया? क्या आपको समझ में आया? एक मैं पोल रन करता हूं, समझ में आया या नहीं आया? आप मेरे को बताओ पोल करके। वाह, बहुत बढ़िया, बहुत प्यारे प्यारे बच्चे आए हुए हैं आज lecture में, बहुत बढ़िया बच्चों। तो सबको समझ में आया है, तो ये Resonance होता है। <clears throat> अच्छा, अब कमेंट्स में लिख के बताओ, हाँ लुईस स्ट्रक्चर में कितने पाई बॉन्ड है, कितने लोन पेयर है, सब हम बता पाएंगे लुईस स्ट्रक्चर से, लुईस स्ट्रक्चर से निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसको मिटा देता हूं मैं, ठीक है। आई होप सबने नोट कर लिया होगा। भाई क्लास ले रहे हो ना तो कॉपी पेन लेके बैठो, कॉपी पेन लेके बैठो, जो मैं लिख रहा हूं साथ साथ लिखते रहो। देखो साइंटिफिकली प्रूवन है कि अगर कोई चीज सुन रहे हो और वही चीज लिख भी रहे हो तो वो चीज याद हो जाती है, वो चीज समझ आती है, ठीक है बेटा। तो इसको मिटा देते हैं, ठीक है। तो यार CO3 2 माइनस के हमने दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाए थे, एक तो ये, एक तो ये, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये जो ये वाला लोन पेयर है, जो ये वाला लोन पेयर है <clears throat> ये पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया यहां पे, क्या सर ये वाला लोन पेयर भी हो सकता है पाई बॉन्ड में कन्वर्ट? फिर से सुनो क्वेश्चन, फिर से सुनो मैं क्या कह रहा हूं। सर आपने बोला कि जो ये लोन पेयर है, ये लोन पेयर पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया, यही हुआ ना? बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया विकास, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ये लोन पेयर पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो क्या सर ये वाला लोन पेयर पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हो सकता है? क्या सर ये वाला लोन पेयर पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हो सकता है? हाँ जी बेटा, एकदम हो सकता है। तो जब ये वाला लोन पेयर पाई बॉन्ड में कन्वर्ट होगा तो कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा? तो एक और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएगा। गुड आयुष, कैसे बनेगा? सी, आ, अब की बार जो ये वाला ऑक्सीजन है इसके लोन पेयर अपनी जगह पे ही रहेंगे जहां पहले थे, बट जो ये वाला ऑक्सीजन है इसका एक लोन पेयर <clears throat> इसका एक लोन पेयर पाई इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो जाएगा, इसका एक लोन पेयर पाई इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगेन जो ये पाई बॉन्ड है ये लोन पेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये एक और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो गया सी ओ थ्री टू माइनस का। तो आपसे कोई पूछे सी ओ थ्री माइनस के कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं, तो आप बोलोगे तीन बन सकते हैं। एक ये, ठीक है, दूसरा ये, दूसरे वाले में जो इस वाले ऑक्सीजन का लोन पेयर पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हुआ, दूसरे वाले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में इस वाले ऑक्सीजन का लोन पेयर पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हुआ, और तीसरे वाले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में इस वाले ऑक्सीजन का लोन पेयर पाई बॉन्ड में कन्वर्ट हुआ। तो सी ओ थ्री टू माइनस के तीन तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे। पेपर में क्वेश्चन आए, how many resonating structures are possible for C O three two minus, answer क्या होगा? Three. How many resonating structures, structures are possible for CO three two minus, answer three. Is this thing understood बच्चों? क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? बताओ मेरे को, एक मैं पोल रन करता हूं। क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? सी ओ थ्री टू माइनस के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मैंने आपको बना के दिखाया, आप मेरे को बताओ। जिस जिसको समझ आ गया एक बार प्लीज थम्स अप भी कर दो कमेंट सेक्शन में। देखो सुनते रहो, अगेन धीरे धीरे करके रेजोनेंस का हर एक एस्पेक्ट, रेजोनेंस का हर एक एस्पेक्ट मैं आपको क्लियर कर दूंगा आज ही के लेक्चर में। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो यार सी ओ थ्री टू माइनस के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कितने हो गए? तीन हो गए। अच्छा, अब there is something called resonance hybrid. There is कोई ऐसी चीज है जिसका नाम है रेजोनेंस हाइब्रिड। ये तीनों के तीनों स्ट्रक्चर्स क्या है? ये तीनों के तीनों स्ट्रक्चर्स क्या है? These are resonating structures, resonating structures of CO three two minus. एक चीज होती है Resonance हाइब्रिड, एक चीज होती है Resonance हाइब्रिड। ये क्या चीज होती है सर? What is this? तो बेसिकली सर वांस मोर, अविनाश कह रहा है, अवानिश कह रहा है वांस मोर। वांस मोर बता देते हैं बेटा। देखो CO three two minus, CO three two minus जो है उसका जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, हाँ हाँ अविनाश मैं बता रहा हूँ बेटा, दोबारा बता रहा हूँ। सीओ थ्री टू माइनस के तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, resonating structure one, resonating structure two, resonating structure three. मैंने अभी समझाया था कि कैसे बनाते हैं, मैंने, मैंने बताया कैसे बनाते हैं। पहले सीओ थ्री टू माइनस का एक लुईस स्ट्रक्चर बना लो, पहले सीओ थ्री टू माइनस का लुईस स्ट्रक्चर बना लो। ये लुईस स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं सर? सर सिखाएँगे एकदम, वेट कर लो, पहले Resonance समझ तो लो क्या होती है, फिर लुईस स्ट्रक्चर भी सिखाएँगे। तो सीओ थ्री टू माइनस का एक लुईस स्ट्रक्चर बनाओगे तो ये बन जाएगा। फिर मैंने बताया था Resonance is what? Movement. Resonance क्या है? Movement, movement of lone pair and pi electrons. तो ये लोन पेयर दिखाई दे रहे हैं, ये लोन पेयर दिखाई दे रहे हैं, ये एक लोन पेयर है, ये एक और लोन पेयर है, ये एक और लोन पेयर है। पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं? किसी भी दो एटम के बीच का, जैसे सी और ओ के बीच का जो पहला बॉन्ड होगा वो सिग्मा बॉन्ड होता है, जो दूसरा बॉन्ड होगा वो पाई बॉन्ड होगा। तो पाई बॉन्ड जो मैंने रेड में बनाया है, इसके जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो पाई इलेक्ट्रॉन्स कहलाते हैं। Resonance में क्या होगा, जो लोन पेयर है, जो लोन पेयर है वो पाई बॉन्ड बन जाएगा। जो लोन पेयर है, ये पहले लोन पेयर थे, ये पाई बॉन्ड बन गए, और जो पाई बॉन्ड है वो लोन पेयर बन गए। हाँ बेटा एकदम मैं बताऊँगा, ठीक है। जो लो, जो पाई बॉन्ड है वो लोन पेयर बन गए। धीरे धीरे करके बेटा, धीरे धीरे, पहले टॉपिक खत्म होगा फिर टॉपिक के नीट के सवाल आएँगे। पहले टॉपिक पढ़ाऊँगा तभी सवाल दूँगा ना। पहली आज हम Resonance पढ़ेंगे, नीट में Resonance का ये सवाल आता है, ये तो नहीं करेंगे ना हम, है ना, ये तो नहीं करेंगे ना, ठीक है। तो पहले पूरा टॉपिक पढ़ेंगे फिर नीट के सवाल करेंगे, थोड़ा सब्र रखो। अच्छा ओके, तो देखो जो ये लोन पेयर है ये पाई इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो गए, और जो ये पाई इलेक्ट्रॉन है ये लोन पेयर में कन्वर्ट हो गए। सिमिलरली उसमें भी हुआ, एक बार इसमें हुआ, एक बार उसमें हुआ। तो ये तीनों के तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं सीओ थ्री टू माइनस के।
अच्छा, फिर हम बच्चे जो थे, बच्चे कहते हैं, हम गए साइंटिस्ट के पास, हमने बोला कि सी ओ थ्री टू माइनस का असली स्ट्रक्चर कौन सा है, ये वाला है या ये वाला है या ये वाला है? पूछोगे तो सही। सी ओ थ्री टू माइनस क्या आपने बता दिया हमें तीन तीन स्ट्रक्चर सर, वन टू थ्री। असली में सी ओ थ्री टू माइनस कैसा दिखेगा? अगर मैं एक सी ओ थ्री टू माइनस का मॉलिक्यूल लूं और उसे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखूं तो कैसा दिखाई देगा? ऐसा कि ऐसा कि ऐसा। तो साइंटिस्ट ने बताया, केमिस्ट ने बताया, तीनों की तरह नहीं दिखेगा। सी ओ थ्री टू माइनस जब हम असली में देखेंगे ना तो ना तो ऐसा दिखेगा, ना तो ऐसा दिखेगा, ना तो ऐसा दिखेगा, इन तीनों का मिक्स दिखेगा। मतलब एक ऐसा स्ट्रक्चर होगा जो इन तीनों का मिक्स स्ट्रक्चर होगा, उसको उन्होंने Resonance हाइब्रिड नाम दिया। फिर से सुनो, फिर से सुनो, फिर से सुनो, आ, कमेंट्स में लिखते रहो साथ साथ अगर कोई चीज नहीं समझ आ रही तो। मैं कॉन्टिन्यूसली आपके कमेंट्स देख रहा हूं, ठीक है। तो हमने पूछा केमिस्ट से, साइंटिस्ट से, बेटा नहीं, बेटा तो नहीं बोलेंगे, सर बताओ सी ओ थ्री टू माइनस असली में कौन सी फॉर्म में होगा, ऐसा दिखाई देगा कि ऐसा दिखाई देगा कि ऐसा दिखाई देगा? तो उन्होंने देख के बताया, देख के बताया होगा ऑब्वियसली कि ना तो ऐसा दिख रहा है, ना तो ऐसा दिख रहा है, ना तो ऐसा दिख रहा है, वो एक Resonance हाइब्रिड दिखाई दे रहा है सी ओ थ्री टू माइनस का। जो वो Resonance हाइब्रिड क्या है, बेसिकली वो मिक्स होता है, इन तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स का एक मिक्स स्ट्रक्चर होता है, mix structure of all resonating structures. कैसे बनाते हैं अभी सिखा रहा हूं, पहले डेफिनेशन लिखवा दूं। Mix structure of all resonating structures, तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स का एक मिक्स स्ट्रक्चर बनता है। वेलकम बेटा, वेलकम बेटा, मेरा यही काम है, I am here to clear all your doubts, है ना। तो क्लास में कोई भी बच्चा है उसको हल्का सा भी डाउट है, प्लीज कमेंट्स में लिखो, मैं क्लियर कर दूंगा। ठीक, ठीक। अगर सब बच्चे सर के लिए बराबर है, अगर एक भी बच्चे के दिल में हल्का सा भी डाउट रहता है तो सर को अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। अच्छा ओके, तो मैं क्या बता रहा था, साइंटिस्ट ने बोला कि ना तो सी ओ थ्री टू माइनस इस फॉर्म में होगा, ना इस फॉर्म में होगा, ना तो इस फॉर्म में दिखाई देगा। सी ओ थ्री टू माइनस एक मिक्स फॉर्म दिखाई देगी सी ओ थ्री टू माइनस की, जिसको उन्होंने बोला Resonance hybrid. It is a mix structure of all resonating structures. Structures exist, ये स्ट्रक्चर्स नहीं, compounds exist in the form of Resonance hybrid. Compounds exist in the form of in the form of resonance hybrid. तो कंपाउंड्स असली में Resonance हाइब्रिड की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता, Resonance हाइब्रिड की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। अब Resonance हाइब्रिड बनाना कैसे है वो बताऊंगा मैं, पर उससे पहले एज यूजुअल एक पोल रन करवाऊंगा कि आपको समझ में आया कि Resonance हाइब्रिड क्या होता है। Resonance हाइब्रिड क्या होता है? कंपाउंड्स जिस फॉर्म में एक्चुअली एग्जिस्ट करते हैं। आपसे पूछो कि सी ओ थ्री टू माइनस किस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, इस, इस फॉर्म में, इस फॉर्म में, इस फॉर्म में। कोई पूछे आपसे तो आप बोलोगे नहीं, इन तीनों फॉर्म में नहीं, एक और फॉर्म होती है जिसको बोलते हैं Resonance हाइब्रिड, वो उस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। Resonance हाइब्रिड क्या है? इन तीनों फॉर्म का मिक्स है। Resonance हाइब्रिड बनाए कैसे, अभी लेके आ रहे हैं आपके लिए पोल के बाद। पोल करते हैं, चलो। टीवी में कहते हैं ना एड के बाद, है ना, यहाँ पोल के बाद। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारे बच्चे हैं, सबको ए टू जेड सब समझ आ रहा है। अच्छा, अब Resonance हाइब्रिड बनाए कैसे, डेफिनेशन में मिटा देता हूँ, लिख, लिख लो पहले इसे, लिखते रहना बेटा, लिखते रहना, बहुत जरूरी है। विकास लिख रहा है, मुझे पता है, बहुत बढ़िया बच्चा है वो, ठीक है। Resonance हाइब्रिड देखते हैं कैसे बनाते हैं। How to make, how to make resonance hybrid, how to make resonance hybrid. Resonance hybrid आखिरकार बनाए तो बनाए कैसे सर? ठीक है, तो बहुत ही सिंपल है Resonance हाइब्रिड बनाना, बहुत ज्यादा सिंपल है। कैसे? देखो, जो एटम है ना, सी ओ ओ ओ, पहले तो एटम बना दो, बीच में सी ओ ओ एटम बना दिए। कोई दिक्कत एटम बनाने में? पहले तो एटम बना दिए। रुको, पेन की थोड़ी इंक खत्म सी हो गई थी, नया पेन लेके आया हूँ। ठीक है, पहले तो एटम बना दिए। अच्छा, Chemistry का पेपर है? हाँ बेटा, ये क्लास एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है सब बच्चों के लिए, ठीक है। ठीक है बेटा, जिसका Chemistry का पेपर है ऑल द बेस्ट। ठीक, अच्छा ओके। तो पहला क्या, पहला स्टेप क्या है? पहले तो एटम्स बना दो, पहले तो एटम्स बना दो, पहले तो एटम्स बना दो। क्लियर नहीं है क्या विकास?
पहले क्या करना है? पहले एटम्स बनाने हैं, ठीक। उसके बाद क्या करना है? एटम्स बनाने के बाद सभी एटम्स को सिंगल बॉन्ड से ज्वाइन कर दो, सभी एटम्स को सिंगल बॉन्ड से ज्वाइन कर दो, सभी एटम्स को सिंगल बॉन्ड से। एटम्स कौन कौन से हैं? Carbon, oxygen, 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 atoms बना दिए, सभी एटम्स को सिंगल बॉन्ड से ज्वाइन कर दिया। उसके बाद, उसके बाद सुनना, जहां जहां पे पाई बॉन्ड आ रहा है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में, जहां जहां पे पाई बॉन्ड आ रहा है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में, वहां वहां पे डॉट डॉट लगा दो। मैं इस चीज को लिखता हूं, इस लाइन, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन यही है, लिखते हैं इस चीज को। जहां जहां सर हिंदी में ही लिख रहे हैं बोर्ड पे, क्या हो गया यार, मातृभाषा है अपनी, ठीक है। जहां जहां पे पाई बॉन्ड आ रहा है, आ रहा है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में, वहां वहां डॉटेड लाइन बना दो। क्या मतलब सर इसका? देखो, इस ये जो कार्बन है, कोई तीसरा पेन है क्या? नहीं नहीं कोई नहीं। देखो ये वाला जो कार्बन है, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, इस कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच में, इस स्ट्रक्चर में, इस वाले स्ट्रक्चर में, ओके, अच्छा, ओके, गुड, वेरी गुड, समझ गया विकास। हाँ मैं इंग्लिश में लिख दूंगा इस चीज को, इसको मैं इंग्लिश में भी बताऊंगा, पहले समझ लो फिर इंग्लिश में बताता हूँ। तो मैं क्या कह रहा हूं कि देखो इस कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच में क्या इस स्ट्रक्चर में पाई बॉन्ड है? यस या नो बताओ। पहले स्ट्रक्चर में इस कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच में क्या पाई बॉन्ड है? ओके बेटा मैं समझ गया विकास, अब तुम मेरी बात तो सुन। क्या कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, अभी तो समझ आ रहा होगा, क्या कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में पाई बॉन्ड है पहले स्ट्रक्चर में? क्या कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में पाई बॉन्ड है पहले स्ट्रक्चर में? यस नो बताओ बेटा कमेंट्स में। नहीं है, नहीं है ना पाई बॉन्ड। पाई बॉन्ड तो दूसरा वाला बॉन्ड होता है, एक ही बॉन्ड है। पहले स्ट्रक्चर में कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में पाई बॉन्ड नहीं है। अब दूसरे स्ट्रक्चर में जाते हैं, दूसरे स्ट्रक्चर में है पाई बॉन्ड, मतलब रेजोनेटिंग, और तीसरे में है कि नहीं है ये भी चेक कर लेते हैं। तीसरे में है कि नहीं है? तीसरे में नहीं है, तीसरे में पाई बॉन्ड नहीं है। तो अगर किसी भी एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में, अगर किसी भी एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में पाई बॉन्ड है तो Resonance हाइब्रिड में डॉट डॉट बनाना है उनके बीच में। इस कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच में, इस कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच में क्या किसी भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में पाई बॉन्ड है? हाँ, दूसरे वाले में है, तो डॉट डॉट बना दो। आगे बढ़ते हैं। क्या इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में किसी भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में पाई बॉन्ड है? इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें है, हाँ एक में है, तो यहाँ डॉट डॉट बना दो। क्या इस कार्बन और इस कार्बन में किसी भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के बीच में पाई बॉन्ड है? हाँ है, इसमें है, यहाँ, यहाँ भी डॉट डॉट बना दो। ये समझ रहे हो? ये डॉट डॉट बनाने का कंसेप्ट समझ आया? ये डॉट डॉट बनाने का कंसेप्ट समझ आया? कैसे बनाते हैं? चेक करते हैं क्या उन दोनों एटम्स के बीच में पाई बॉन्ड है किसी भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में। अगर है तो डॉट डॉट बना देते हैं, नहीं है तो नहीं बनाते। बेटा क्या ये समझ में आया ये डॉट डॉट बनाने वाला कंसेप्ट? मैं एक पोल कराता हूं, पोल के थ्रू बताओ समझ में आया या नहीं आया। हाँ तो एक दो बच्चों को नहीं समझ में आया, मेरे को ऐसा लगा है। हाँ एक दो बच्चों को नहीं आया, कोई बात नहीं बेटा, मैं बताता हूँ। देखो मैं फिर से बताता हूँ Resonance हाइब्रिड कैसे बनाते हैं। Resonance हाइब्रिड सर आखिर बनाते कैसे हैं, बताओ ना, बताओ ना, बताते हैं एकदम। Step one, step one, step one क्या करना है? कार्ब जितने एटम है वो बना दो। एटम कौन कौन से हैं? एक कार्बन है, कार्बन के आसपास तीन ऑक्सीजन है। एक कार्बन है, कार्बन के आसपास तीन ऑक्सीजन है, यही है ना। एक कार्बन है, कार्बन के आसपास तीन ऑक्सीजन है, यही तो है, और क्या है। स्टेप वन, एटम बना दो। लिख दूं क्या कहीं पे steps? Step one, make atoms.
Step two, step two, make single bonds between the atoms. Atoms के बीच में सिंगल बॉन्ड्स बना दो। बना दिया सर, आपने कहा हमने बना दिया, है ना, आपकी इच्छा सलाखों पे, है ना, बढ़िया। Step three, step three check करो, स्टेप थ्री चेक करो कि जितने भी एटम्स है, देखो कितने एटम्स है, एक तो कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड है, जितने भी बॉन्ड्स है, कितने बॉन्ड्स है, बॉन्ड वन, बॉन्ड टू, बॉन्ड थ्री, ऐसे देखो कितने बॉन्ड्स है। एक तो बॉन्ड ये है, एक बॉन्ड ये है, एक बॉन्ड ये है। चेक करो क्या तीनों के, ये तीनों के तीनों बॉन्ड्स, ये तीनों के तीनों बॉन्ड्स में कभी पाई बॉन्ड आया क्या, कभी डबल हुए क्या? जैसे फर्स्ट वाला बॉन्ड है, यहां पे डबल नहीं है, यहां पे डबल है, तो इस पे डॉट डॉट डाल दो। डबल आ रहा है कहीं पे भी तो डॉट डॉट डाल दो। सेकंड वाला चेक करो, क्या इसमें कभी डबल बॉन्ड आया तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में से? तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स है ना, वन टू थ्री, क्या तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में इस बॉन्ड पे डबल बॉन्ड आया या नहीं आया? चेक करते हैं। पहली जगह ही आ गया, यहीं पे आ गया। अगर आया तो डॉट डॉट डाल दो। अब तीसरा बॉन्ड चेक करते हैं, अब तीसरा बॉन्ड चेक करते हैं, क्या इस बॉन्ड पे कभी डबल बॉन्ड था तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में? यहां नहीं है, यहां नहीं है, ओहो हो लग रहा है नहीं होगा, है यहां है, तीसरे वाले में है, तो यहां पे भी डॉट डॉट डाल दो। क्या ये मैं Resonance हाइब्रिड बनाना सिखा रहा हूं, क्या ये समझ आया Resonance हाइब्रिड में डॉट डॉट कैसे डालने हैं? Step one make atoms, step two make single bonds between them, step three, step three check करो सारे के सारे बॉन्ड्स, मैंने जैसे नंबरिंग दे दी थी, फिर से बताता हूँ, जैसे मैंने बॉन्ड्स की नंबर, स्टेप थ्री फिर से बता रहा हूँ, मैंने इन बॉन्ड्स की नंबरिंग दे दी थी, इस बॉन्ड को मैंने नंबर वन दे दिया था, इस बॉन्ड को मैंने नंबर टू दे दिया था, इस बॉन्ड को मैंने नंबर थ्री दे दिया था। चेक करो क्या तीनों बॉन्ड्स में कभी डबल बॉन्ड आ रहा है, क्या तीनों बॉन्ड्स में कभी डबल बॉन्ड आ रहा है? देखो फर्स्ट वाला बॉन्ड, जो फर्स्ट वाला बॉन्ड है इसमें यहां पे डबल बॉन्ड नहीं है, यहां पे डबल बॉन्ड है, अब डबल बॉन्ड आ रहा है तो डॉट डॉट डाल दो। चेक करो क्या सेकंड वाले बॉन्ड में कभी डबल बॉन्ड आ रहा है, यहीं पे आया हुआ है, डबल बॉन्ड आ रहा है तो डॉट डॉट डाल दो। तरीका सिखा रहा हूं बेटा, डॉट डॉट क्यों डाल रहे हैं सर, आखिर क्यों डाल रहे हैं, बताऊंगा, सब्र रखो। तीसरा वाला क्या इस बॉन्ड के पास कभी डबल बॉन्ड रहा? यहाँ पे सिंगल है, यहाँ पे सिंगल है, यहाँ पे देखो डबल हो गया, तो यहाँ पे डॉट डॉट डाल दो। क्या आपको क्लियर है? क्या आपको क्लियर है बेटा? Is it clear? Through a poll मेरे को बताओ, इज इट क्लियर? अब डॉट डॉट डालने वाला कंसेप्ट बताओ। देखो एक एक बच्चे को क्लियर होना चाहिए, एक एक बच्चे को जो क्लास में है, तभी सर का मकसद पूरा होगा। ठीक है, my mission will be fulfilled तभी। ठीक है, ओके, देखते हैं। बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे। ये हो गया स्टेप थ्री। स्टेप थ्री मतलब to make dots. Step three कहाँ लिखूं? यहां लिख देता हूं, स्टेप थ्री मेक डॉट्स। अब आता है स्टेप नंबर फोर। अब आता है स्टेप नंबर फोर। ये क्या कहता है? ये कहता है कि सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स चेक करो। कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स है? तीन है, एक दो तीन। सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स चेक करो, देखो कौन कौन से एटम्स पे माइनस चार्ज रहा है। फिर से सुनो, सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स चेक करो और देखो कौन कौन से एटम के पास चार्ज है। सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर चेक करो और देखो कौन कौन से एटम के पास चार्ज है। पहले स्ट्रक्चर में इन दोनों के पास चार्ज है, दूसरे स्ट्रक्चर में इन दोनों के पास माइनस चार्ज है, चार्ज मतलब माइनस चार्ज है इन दोनों के पास। तीसरे स्ट्रक्चर में इन दोनों के पास चार्ज है, मतलब तीनों ऑक्सीजन पे, तीनों ऑक्सीजन पे कभी ना कभी माइनस वन का चार्ज रहा है। तीनों ऑक्सीजन पे कभी ना कभी माइनस वन का चार्ज रहा है। पहले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में इन दोनों ऑक्सीजन पे माइनस है, दूसरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में इन दोनों ऑक्सीजन पे माइनस है, तीसरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में इन दोनों ऑक्सीजन के पास माइनस है। तो तीनों ऑक्सीजन के पास कभी ना कभी माइनस चार्ज तो रहा है। पहले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में इन दोनों के पास माइनस, दूसरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में बेटा समझ में आ रहा है इन दोनों के पास माइनस, कमेंट्स में लिख के बताओ। तीनों तीसरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में इन दोनों के पास माइनस, तो ऑक्सीजन एटम्स के पास, हाँ रिपीट कर देता हूं, देखो स्टेप फोर है check for charges. Check for charges क्या मतलब है इसका? देखो पहला स्ट्रक्चर देखो, पहले स्ट्रक्चर में कौन कौन से, मैं ऑक्सीजन का नाम दे देता हूं, ऑक्सीजन वन, ऑक्सीजन टू, ऑक्सीजन थ्री।
तो यहाँ लिख देता हूँ वन टू थ्री। बेटा ये विजिबल है ना यहाँ पे, वन टू थ्री दिख रहा है आपको? हाँ दिख रहा है, ठीक है। तो आ, देखो पहले स्ट्रक्चर में, पहले स्ट्रक्चर में, पहले स्ट्रक्चर में ऑक्सीजन वन पे माइनस है, वन पे माइनस है पहले स्ट्रक्चर में, और, और किस पे माइनस है? ऑक्सीजन टू पे, ऑक्सीजन थ्री पे भी माइनस है पहले स्ट्रक्चर में। दूसरे स्ट्रक्चर में ऑक्सीजन नंबर वन पे माइनस है और ऑक्सीजन नंबर थ्री पे माइनस है। और तीसरे स्ट्रक्चर में ऑक्सीजन वन और टू दोनों पे माइनस है। तो मेरा कहने का मतलब है, मैं कहना क्या चाहता हूं, अगर ये नहीं भी समझ आ रहा तो मैं ये कहना चाहता हूं कि ऑक्सीजन पे, ऑक्सीजन पे, इस वाले ऑक्सीजन पे भी कभी ना कभी माइनस रहा ही है, इस वाले ऑक्सीजन पे कभी ना कभी माइनस रहा ही है, इस वाले ऑक्सीजन पे कभी ना कभी माइनस रहा ही है। तो इन तीनों ऑक्सीजन के ऊपर डेल्टा माइनस लिख दो। ये डेल्टा माइनस ये बताता है कि अलग-अलग रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में कभी ना कभी इनके पास माइनस चार्ज आया था। फिर से सुनो, फिर से सुनो, स्टेप फोर है चेक फॉर चार्जेस। चेक करो भाई चार्जेस है या चार्जेस नहीं है, चेक करो भाई चार्जेस है या चार्जेस। हाँ बेटा मैं Delhi college of engineering DC से केमिकल इंजीनियर हूँ, ठीक है। अच्छा तो मैं क्या बता रहा था, स्टेप फोर में क्या चेक करना है, स्टेप फोर में क्या चेक करना है, स्टेप फोर में हमें चेक करना है कि ये जो एटम्स हैं <clears throat> क्या इनके पास कभी नेगेटिव चार्ज आ रहा है, इन एटम्स के पास क्या कभी नेगेटिव चार्ज आ रहा है? हाँ, इस वाले ऑक्सीजन पे देखो माइनस चार्ज आ रखा है यहाँ पे, और कहाँ पे, यहाँ पे भी आ रखा है, दो दो बारी आया हुआ है माइनस चार्ज। इस वाले ऑक्सीजन पे देखो यहाँ पे भी माइनस आया हुआ है, यहाँ पे भी माइनस आया हुआ है, इस वाले ऑक्सीजन पे भी दो दो, दो बार माइनस आया हुआ है। इस वाले ऑक्सीजन की बात करो, यहाँ पे नहीं है माइनस, बट यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है, तो मतलब इस ऑक्सीजन पे भी माइनस आया हुआ है कभी ना कभी, तो तीनों के ऊपर डेल्टा माइनस लिख दो। बेटा ये बात समझ आ रही है क्या? कमेंट्स में लिख के बताओ, क्या ये बात समझ आ रही है? जिन भी एटम्स पे माइनस चार्ज आया हुआ है उन पे डेल्टा माइनस लिख दो। कार्बन पे देखो कभी भी चार्ज नहीं आया हुआ, देखो कार्बन पे कभी भी चार्ज नहीं आया हुआ। क्या कार्बन पे कभी चार्ज है? ना तो यहाँ पे चार्ज है, ना तो यहाँ पे चार्ज है, ना तो यहाँ पे चार्ज है, तो कार्बन पे मैंने कुछ नहीं लिखा। बेटा समझ में आ रहा है? बताओ बेटा, पोल रन करते हैं। ये डेल्टा माइनस वाली चीज समझ में आई? बताओ।
आज बहुत ही अच्छे बच्चे आए हुए हैं क्लास में, बहुत बढ़िया, लगभग सबको समझ आ गया है। कुछ है एक दो बच्चे जिनको नहीं समझ में आया है, सर के लिए सब बच्चे अगेन बराबर है, तो सर फिर से रिपीट करेंगे। देखो हमें चेक करना है हर एक एटम पे। पहले इस, इस ऑक्सीजन की बात करो, क्या इस ऑक्सीजन के ऊपर कभी नेगेटिव चार्ज आया हुआ है? पहला स्ट्रक्चर चेक करते हैं, हाँ इस पे आया हुआ है। दूसरा चेक करते हैं, नहीं इस पे नहीं है। तीसरा चेक करते हैं, हाँ इस पे है। तो पहले स्ट्रक्चर पे नेगेटिव चार्ज आया, आ, आया है। पहले इस, इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ रहा है, कहाँ कहाँ पे? इस स्ट्रक्चर में भी और इस स्ट्रक्चर में भी। तो इस ऑक्सीजन के ऊपर डेल्टा माइनस लिख दो। अब चेक करते हैं इस वाले ऑक्सीजन की बात, अब, अब बात करते हैं इस वाले ऑक्सीजन की। तो इस ऑक्सीजन पे कभी माइनस चार्ज आता है? इस ऑक्सीजन पे कभी माइनस चार्ज आता है? इसमें तो नहीं आया हुआ, इस स्ट्रक्चर में, इसमें आया हुआ है, इसमें आया हुआ है, तो इसके ऊपर डेल्टा माइनस लिख दो। अब बात करते हैं इस ऑक्सीजन की, क्या इस ऑक्सीजन पे कभी नेगेटिव चार्ज आया हुआ है? पहले स्ट्रक्चर में आया हुआ है, दूसरे में आया हुआ है, तीसरे में नहीं आया हुआ, पर दो जगह तो आया हुआ है ना, दो बारी क्या एक बारी भी आया हो तो डेल्टा माइनस लिख देंगे। अब बात करते हैं कार्बन की, क्या कार्बन पे कभी नेगेटिव चार्ज आया है? यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, तो कार्बन पे कुछ नहीं लिखना बेटा। अब, अब क्लियर हुई चीज? फिर से मैं पोल रन करता हूं, बताओ ये डेल्टा माइनस की चीज क्लियर हुई? बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चों। नेक्स्ट एंड फाइनल स्टेप, एकदम फाइनल स्टेप है, उसमें क्या करना है, क्या करना है बेटा मैं बता देता हूं। बड़ा सा एक ब्रैकेट बनाना है, बड़ा सा एक ब्रैकेट बनाना है, फाइनल स्टेप, बड़ा सा एक ब्रैकेट बनाना है। और जो नेट चार्ज है, नेट चार्ज कितना है? नेट चार्ज टू माइनस है ना, क्वेश्चन में गिवन होगा। नेट चार्ज कितना है? टू माइनस है। हम बात किसकी कर रहे हैं? सीओ थ्री टू माइनस की बात कर रहे हैं। नेट चार्ज कितना है? Two minus. स्ट्रक्चर किसके बना रहे हैं, किसकी कहानी गा रहे हैं अभी तक, किसके बारे में पढ़ रहे हैं? सीओ थ्री टू माइनस के बारे में पढ़ रहे हैं ना। नेट चार्ज कितना है, टोटल चार्ज कितना है? टू माइनस, वो बाहर रख दो।
क्या ये चीज समझ आई? जितना कंपाउंड पे नेट चार्ज है, बड़ा सा ब्रैकेट बनाना है और बाहर लिख देना है। जितना कंपाउंड पे नेट चार्ज है, एक बड़ा सा ब्रैकेट बनाना है और बाहर लिख देना है। ये हाजिर हो गया resonance hybrid. This is resonance hybrid. Compound असली में इस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, कंपाउंड असली में ऐसा दिखाई देगा। CO3 two minus को माइक्रोस्कोप में देखोगे तो ऐसा दिखाई देगा वो। बेटा समझ में आया? बताओ बताओ बेटा। जो क्लास का शेड्यूल है, 11th class जो है daily 10 to 10:45 class होती है नीट की, ठीक है बेटा। तो एक मैं पोल रन करता हूं, क्या आपको ये समझ में आया या नहीं आया, बताओ। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो बेटा ये सी ओ थ्री टू माइनस की कहानी हो गई। मैंने आज C O three two minus use करके का एग्जाम्पल लेके Resonance समझाने की कोशिश की थी आप लोगों को। I hope सबको समझ में आई होगी। लुईस स्ट्रक्चर मैंने कहा था मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। थोड़ा टाइम की कमी हो रही है, आज के लेक्चर में नहीं, नेक्स्ट या नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेक्चर में, आने वाले लेक्चर्स में मैं लुईस स्ट्रक्चर टेकअप जरूर करूंगा, ठीक है। मेरी और भी वीडियोज हैं, Doubtnut पे भी देख सकते हैं आप एंड यूट्यूब पे भी देख सकते हैं। मेरा नाम APURV ARORA है, ठीक है बेटा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए।